Hello everyone, welcome to all of you on this Achievers Academy YouTube channel. So my name is Anil और आप सबके साथ डिस्कस करूंगा आज TGT चंडीगढ़ का जो प्रीवियस ईयर एक पेपर था, उस पेपर के अंदर केमिस्ट्री का जो सेक्शन है उसके 25 क्वेश्चंस हमारे पास हैं। अभी तो जो नया पैटर्न बदल दिया है उसके अंदर ये है कि 33 क्वेश्चंस ईच सब्जेक्ट आएंगे, बट प्रीवियसली आपका 25-25 क्वेश्चंस आते थे। तो हम जो अपने 25 क्वेश्चंस हैं प्रीवियस ईयर के उनको डिस्कस करेंगे और उनको सोल्व करेंगे इस क्लास के अंदर। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, the largest number of molecules is in. तो यहाँ हमारे पास जो लार्जेस्ट मॉलिक्यूल्स हैं वो किसके अंदर होंगे? फर्स्ट ऑफ ऑल तो दे रखा है आपको 36 gram of water, then we have 46 gram of ethyl alcohol, 28 gram of carbon monoxide and then 54 gram of nitrogen pentoxide. तो इस केस के अंदर अगर डिस्कस करेंगे तो हमारे पास बेसिकली सबसे पहले हमें इसके अंदर नंबर ऑफ मोल्स निकालने हैं, ठीक है नहीं है? तो अगर नंबर ऑफ मोल्स के लिए हमें मोलिकुलर वेट चाहिए होगा तो यहाँ वाटर है आपका, वाटर के लिए कितना होता है? वाटर के लिए यानी कि एच टू ओ, तो एच टू ओ एटीन, तो इसके लिए मोलिकुलर वेट क्या रहेगा या मोलर मास जो है एच टू ओ का 18 रहेगा। तो जब भी कभी हम मतलब सबसे पहले हमें अगर मॉलिक्यूल्स भी निकालने हैं, एटम्स निकालने हैं, तो सबसे पहले नंबर ऑफ मोल्स को कैलकुलेट करेंगे। तो नंबर ऑफ मोल्स हमारे पास कितने हो गए, 36 gram of water divide by 18, तो यहाँ दो मोल्स हो गए हमारे, ठीक है या नहीं है? क्योंकि जिसमें नंबर ऑफ मोल्स ज़्यादा होंगे उसी में नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी हमारे ज़्यादा होंगे। तो इस केस में नंबर ऑफ मोल्स जो ज़्यादा हो रहे हैं वो पानी के अंदर है, क्योंकि इथाइल अल्कोहल को अगर आप चेक करोगे ना तो C two H five O H, तो इस केस में जो इसका मोलर मास बनेगा वो कितना बना, 24 और 5 29 30 46 बना। तो 46 में 46 ग्राम से अगर आप नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है, number of moles is equal to weight by molecular molar mass या मोलिकुलर मास बोलते हैं, या मोलिकुलर वेट भी आप बोल देते हो। तो वेट कितना दे रखा है, 46 gram divide by molecular mass कितना है, 46 ग्राम, तो नंबर ऑफ मोल्स कितना आया, 1 आ गया आपका, ठीक है या नहीं। 28 ग्राम ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड के अंदर हमारे पास कितना रहेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड कार्बन 12 ऑक्सीजन 16, तो 28 हो गया। यहाँ पर भी यहाँ कितने मोल्स आए, 2, यहाँ एक, इसमें भी एक, और 54 ग्राम ऑफ नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड। अब नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड क्या होता है, एन टू ओ फाइव, तो एन टू ओ फाइव में तो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा ये, 5 तो ऑक्सीजन हो गए, 80 और 28 108, तो चौवन, 54 डिवाइड बाय 108, ये बन जाएगा 0.5 मोल्स। तो यहाँ हम लिखेंगे 0.5। अब पता है क्या होता है, मतलब जब भी कभी हम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालते हैं तो हमारे जो मोल्स हैं उसको एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। एवोगैड्रो नंबर सबको पता है, जो हमारे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं, जैसे हमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालने हैं तो हम क्या करेंगे, number of moles कितने हमारे पास नंबर ऑफ मोल्स हैं मल्टीप्लाई बाय एवोगैड्रो नंबर क्या है। एवोगैड्रो नंबर क्या होता है, 6.022 इंटू टेन पावर ट्वेंटी थ्री। तो नंबर ऑफ मोल्स जिसमें सबसे ज़्यादा होंगे उसका मल्टीप्लीकेशन के बाद नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी ज़्यादा बनेंगे। तो दैट मीन्स हमारे पास, अ, क्या है कि इसमें 36 ग्राम ऑफ वाटर इसका आंसर आ जाएगा, क्योंकि जितने ज़्यादा मोल्स है उतने ही नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी ज़्यादा होंगे। First, then we have second. Second में क्या है, the alkaline earth metal which does not gives flame colour is. तो इसके अंदर ये थोड़ा सा थ्योरेटिकल ही है, जैसे कि बेरिलियम, मैग्नीशियम, ये अल्कलाइन अर्थ मेटल्स में दो मेटल्स होती हैं जो कि हमारे पास फ्लेम के अंदर कलर नहीं देते। तो इसमें बेरिलियम तो ऑप्शन में है नहीं, तो क्या बचा, मैग्नीशियम। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, मैग्नीशियम। फिर इसके नीचे जो भी है कैल्शियम, स्ट्रोंशियम, सोडियम, वो सारे के सारे कलर्स आपके फ्लेम में देंगे, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट कलर होता है। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या है, on adding sodium, on adding solid potassium cyanide to water. तो अगर हम सॉलिड पोटेशियम साइनाइड को पानी के अंदर डालेंगे तो क्या होगा, तो इससे हमारे पास के सी एन तो क्या हो गया, पोटेशियम साइनाइड साथ में वाटर। तो अगर आप इसको वाटर में ऐड करोगे तो यहाँ से बनेगा H C N plus O H minus, क्योंकि जो पानी का एच था वो तो सी एन ने ले लिया और ओ एच माइनस रिलीज कर दिया। और हमने एसिड और बेस में पढ़ा है कि जब भी कभी सॉल्यूशन के अंदर ओ एच माइनस इंक्रीज होते हैं तो सॉल्यूशन की बेसिसिटी बढ़ती है। सॉल्यूशन में क्या होगा, बेसिसिटी बढ़ेगी, यानी कि पीएच वैल्यू इंक्रीज होगा, क्योंकि 7 से ऊपर जाओगे तो बेसिक नेचर इंक्रीज हो जाता है। तो इस केस में क्या होगा कि पीएच हमारा इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि बेस, बेसिक, बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ती है तो पीएच इंक्रीज हो जाता है। जैसे 0 टू 7 और फिर 7 टू 14, तो यहाँ से पीएच बढ़ने का मतलब बेसिक पावर इंक्रीज हो रही है और पीएच डिक्रीज होने का मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ हमारी इंक्रीज हो रही है, ठीक है। तो थर्ड के लिए क्या आ जाएगा, फर्स्ट। फोर्थ, अब फोर्थ में क्या बोला है, sodium metal crystallizes in BCC lattice with cell as a, the radius of the sodium atom is. अब इसमें देखिएगा, अगर मैं एक रफ सा क्यूब बना के आपको बताऊं तो होता क्या है कि इन्होंने बोला है कि आपका कोई एक एटम है सोडियम जो बॉडी के सेंटर पे होगा, तो यानी कि हमारा बॉडी का सेंटर कुछ बिल्कुल बीच में होगा, ठीक है नहीं है। और हम क्या बोलते हैं कि जो भी हमारा एक बॉडी डायगोनल होता है, मतलब इस कॉर्नर से लेके, जैसे ये वाली वॉल का ये कॉर्नर और नेक्स्ट वाली वॉल का कॉर्नर, मतलब रूम के एक कॉर्नर से नीचे वाले कॉर्नर तक, तो ये होता है हमारा body diagonal. This is body diagonal, इसको बोलते हैं बॉडी डायगोनल। और बॉडी डायगोनल का जो डिस्टेंस होता है वो डिस्टेंस हमारा रूट थ्री ए के इक्वल होता है, रूट थ्री ए, ए यानी कि जो आपकी एज लेंथ है, which is equal to the four of radius, क्योंकि जो रेडियस होगी यहाँ एक एटम होगा, बीच में एक एटम हो गया और साइड में एक एटम हो गया, तो रेडियस फोर आर के इक्वल हो जाएगी, ठीक है। वो टच करेंगे एक दूसरे को, यहाँ जैसे ये इस तरह से इन्होंने टच किया, तो एक रेडियस, दो रेडियस, फिर इसकी तीन, मतलब एक डायमीटर में तो दो रेडियस होती है और फिर ये, तो इस तरह से ये एज बनता है, root three A is equal to four R. अब इन्होंने आपसे पूछा है कि जो सेंट्रल एटम है, मतलब बॉडी के सेंटर में जो है, उसका रेडियस क्या होगा। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमें बेसिकली जो आर है दैट इज, मतलब आर ही तो निकालना है, तो ये क्या आ गया root three A by four आपका आ गया। तो रेडियस निकालना है तो उसके लिए root three A by four, तो यहाँ से जो हमारा आंसर है इसके लिए वो क्या हो जाएगा, root three A by four इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा कि रेडियस और उसके बीच में आपके पास डिस्टेंस क्या होगा, तो that is root three A by four. तो आर अगर हमें निकालना है तो वो root three A by four से निकल जाएगा बीसीसी के अंदर रेडियस, ठीक है, क्योंकि चार पार्ट हो गए ना और चार पार्ट रूट थ्री के इक्वल है, तो एक किसी भी पार्ट की रेडियस डिवाइड बाय फोर करके निकलेगी, ठीक है। पांचवा, पांचवा हमारा क्या हुआ, for the reaction of C two H four gas, bracket में इसमें गैस लिखोगे, plus three O two gas, then two C O two gas plus two H two O liquid, the value of del H minus del U. अब एक रिलेशन होता है हमारा H is equal to U plus P V thermodynamics के अंदर, थर्मोकेमिस्ट्री में भी हम इसको पढ़ते हैं। तो del H is equal to क्या बन जाएगा, del U plus P delta V, मतलब मैं डायरेक्ट ही लिख देता हूँ इसको, plus del N G R T, ठीक है, that is del N G. ये डेल एन जी क्या है, change in number of moles of gaseous product minus gaseous reactant, into में आर और टी। आर क्या है हमारा यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, टी है टेम्परेचर। हमें निकालना है एच माइनस यू का वैल्यू, तो डेल एच, मैंने डेल यू को लेफ्ट साइड में लिख दिया, ये क्या बना हमारा डेल एन जी इनटू में आर टी। अब गैसियस मोल्स में चेंज कितना आ रहा है, यहाँ देखो प्रोडक्ट साइड में गैस कितने हैं, लिक्विड है तो उसको कंसीडर नहीं करना है, गैस है तो गैस में कितने आ गए, गैस में दो सी ओ टू के मॉलिक्यूल्स हैं, लेफ्ट साइड में तीन है और एक सी टू एच फोर का है, तो प्रोडक्ट साइड में टू, रिएक्टेंट साइड में फोर, तो टू माइनस फोर कितना हुआ, माइनस टू। तो ये माइनस टू हमारे पास क्या आया, डेल एन जी का वैल्यू आ गया। तो यहाँ मैं क्या लिखूंगा, डेल एन जी का वैल्यू माइनस टू, आर की वैल्यू मेरे पास जूल में लिखूंगा तो eight point three one four into temperature मेरा है यहाँ गिवन है देखो थ्री हंड्रेड केल्विन। तो इसको सोल्व करोगे तो ये अप्रोक्सीमेटली आ रहा है माइनस फोर पॉइंट नाइन मतलब किलो जूल। पहले तो ये जूल में आएगा, जैसे मैं इसको कैलकुलेटर से ही कैलकुलेट कर देता हूँ, Two into eight point three one four into three hundred, हाँ तो ये आपका आ रहा है minus four nine eight eight point four joule. जब आप इसको किलो जूल में लिखोगे तो minus four point nine kilo joule which is approximately equal to our option number A. तो इसके लिए क्या हो जाएगा, फर्स्ट आपका ऑप्शन जो कि ऑप्शन नंबर ए है वो सही होगा। ठीक है, सिंपल सिंपल सी कैलकुलेशन है, बहुत लेंथी कैलकुलेशंस नहीं है। उसके बाद सिक्स्थ है, सिक्स्थ में क्या है, four H three P O four and H three P O three, दोनों है एच थ्री पी ओ थ्री और H three P O four. The correct choice is, पहले तो देखो स्ट्रक्चर बना लो, फॉस्फोरस सेंट्रल एटम हो गया, एक डबल बॉन्ड ओ आता ही है, एच थ्री पी ओ थ्री, तो एक एच और फिर दो ओ एच के साथ, तो एच बन गए तीन, पी ओ थ्री भी हो गया। ठीक है, तो ये स्ट्रक्चर है किसका, एच थ्री पी ओ थ्री का, और यही स्ट्रक्चर बनाओ एच थ्री पी ओ फोर का, P double bond O, O H, O H and O H. अब एक बात देखो, इसमें दो कंसेप्ट आपसे एक साथ पूछ लिए हैं कि अगर हमारा मतलब एक तो पूछा है डाईबेसिक ट्राईबेसिक के बारे में और एक पूछा है रिड्यूसिंग नॉन रिड्यूसिंग के बारे में। तो देखो जो रिड्यूसिंग और नॉन रिड्यूसिंग नेचर होता है वो डिपेंड करता है पीएच बॉन्ड पर। पी और एच के बीच में डायरेक्टली बॉन्ड होना चाहिए, ये नहीं है कि पी फिर बीच में ऑक्सीजन फिर एच हो गया। फॉस्फोरस के साथ डायरेक्टली हाइड्रोजन बॉन्ड होगा तो उस ऑक्सो एसिड का क्या होगा, रिड्यूसिंग नेचर होगा। जितने ज्यादा पीएच बॉन्ड होंगे उतनी ही रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ भी बढ़ जाएगी, बट अभी हमें ज्यादा और कम से नहीं चेकआउट करना है। तो मुझे बताओ क्या एच थ्री पी ओ फोर के स्ट्रक्चर में कोई पीएच बॉन्ड है? आप बोलोगे नहीं है, तो यानी कि एच थ्री पी ओ फोर हमारा रिड्यूसिंग नहीं है। तो यहाँ जो इन्होंने लिखा है H three P O four reducing agent है वो गलत है, H three P O four non reducing agent है, ये बात सही है, चलो ठीक है। फिर दूसरी बात है हमारी डाईबेसिक और ट्राईबेसिक की, इसको हम चेक करते हैं कि हमारे पास जो ऑक्सीजन है उसके साथ कितने एच लगे हुए हैं जो कि आपका H प्लस आयन सॉल्यूशन के अंदर रिलीज कर सकते हैं। अगर आप यहां देखोगे ना, O के पास एक H है और O के पास दूसरा H है, तो यानी कि ये जो आपका कंपाउंड हुआ वो डाईबेसिक हो गया क्योंकि इसको, इसके पास दो H प्लस आयंस है। और ये कैसा हुआ, ये हमारा ट्राईबेसिक हुआ, H three P O four is tribasic. तो अब एक बात देख लो कौन सा ऑप्शन सही होगा, H three P O three is dibasic, ये बात सही है, और इसके पास पी एच बॉन्ड भी है तो ये रिड्यूसिंग एजेंट भी हो गया, तो आपका ऑप्शन ए सही हो गया। बाकी ऑप्शंस गलत हैं क्योंकि H three P O four tribasic तो है ठीक है, बट रिड्यूसिंग नहीं है, गलत हो गया अभी option. H three P O three dibasic है, नॉन रिड्यूसिंग है, ये भी गलत हो गया। और H three P O four is tribasic and non reducing agent. वैसे तो ये बात भी सही है, मान लो अगर मैं बोलूँ H three P O four tribasic है, एक दो तीन, ठीक है, और नॉन रिड्यूसिंग एजेंट है, ठीक है, नहीं है, हाँ रिड्यूसिंग तो नहीं है इसके पास, तो नॉन रिड्यूसिंग, तो ये बात भी सही है। तो यानी कि आपका फोर्थ ऑप्शन भी सही है, इसमें दो ऑप्शन सही है। अब जब फाइनल आंसर की आई होगी वो तो अब मतलब एग्जाम के बाद आंसर चेंज नहीं होते एक आधे, तो उसमें हो सकता है उन्होंने टीचर्स ने दो ऑप्शन दिए हो इसके फाइनल आंसर की में, क्योंकि दोनों ही सही है। H three P O three dibasic है, ठीक है, और रिड्यूसिंग भी है, और H three P O four tribasic भी है और नॉन रिड्यूसिंग भी, हाँ हाँ दोनों ही सही है, ए और डी दो सही है, ठीक है जी, according to our concept. Seventh देखो, during depression of freezing point in a solution the following are in equilibrium. अब सीधी सी बात होती है, कोई भी जो सॉल्वेंट है वो हमेशा लिक्विड फॉर्म में होगा और सॉल्यूट हम जो डालते हैं वो सॉलिड में डालते हैं। तो इसमें देखो लिक्विड सॉल्वेंट तो है बट सॉलिड सॉल्वेंट नहीं होगा, लिक्विड सॉल्वेंट और सॉलिड सॉल्यूट, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सिंपल सा तीन, क्योंकि हम जो सॉल्यूट के पार्टिकल डालते हैं जनरली सॉलिड में रहते हैं, बट कभी-कभी मतलब वो लिक्विड भी हो सकते हैं, बट सॉल्वेंट हमेशा लिक्विड रहेगा, सॉलिड कभी भी सॉल्वेंट नहीं होगा। देखो इन्होंने सॉलिड सॉल्वेंट और सॉलिड सॉल्वेंट बोल रखा है, ये तो ऑप्शन दो आपने हटाई दिए हैं, ठीक है। तो सॉल्वेंट लिक्विड किसमें बचा, सिर्फ ऑप्शन नंबर सी में बचा, तो आपका सेवंथ के लिए ऑप्शन नंबर सी सही है। देन एट्थ, एट्थ हमारा क्या है, the density of a zero two point zero five molar solution of acetic acid in water is one point zero two gram per M L, the molality of the solution is. अब हमें मोलेलिटी ऑफ द सॉल्यूशन की डेफिनेशन तो पता ही है क्या होती है, मैं पहले मोलेलिटी के डेफिनेशन ही लिख देता हूं आपके सामने। मोलेलिटी, मोलेलिटी में हम क्या बोलेंगे, number of moles of solute, number of moles of solute divide by number of moles of solute divide by volume of solvent, ध्यान से देना देखना, सॉल्वेंट इन केजी, ठीक है जी, number of moles of solute by volume of solvent in KG, ठीक है। इसमें वो नहीं होता कि पूरा सॉल्यूशन का नहीं होगा, सिर्फ सॉल्वेंट का होगा और लीटर में नहीं होगा, किलोग्राम में होगा, ठीक है। ये हमने लिख लिया, ठीक है। अगर ग्राम में होगा तो फिर वो मल्टीप्लाई बाय वन थाउजेंड हम कर ही देंगे। अब आपको डायरेक्टली इसमें नंबर ऑफ मोल्स नहीं गिवन है, हमारे पास एक तो डेंसिटी गिवन है और एक हमारे पास मोलरिटी गिवन है। तो अब कभी भी पता है जब मोलरिटी की बात होती है तो यानी कि 2.505 मोल्स प्रेजेंट हैं कितने में, 1 लीटर में। यही तो डेफिनेशन है मोलरिटी की कि number of moles of the solution, number of moles of the solute present per litre of the solution. तो यानी कि हमारे पास 2.05 मोल्स एक लीटर के अंदर प्रेजेंट है, इज इट ओके? तो एक लीटर में तो हमारे पास जो नंबर ऑफ मोल्स आ गए नंबर ऑफ मोल्स, वो नंबर ऑफ मोल्स आ गए 2.05। किसके हैं ये नंबर ऑफ मोल 2.05? ये 2.05, ठीक है, ये यहाँ पे हमारे पास, हाँ ठीक है, तो ये केजी के अंदर तो वेट होगा ना, तो ये हमारे पास वेट लिख लेना इसको, weight of solvent in KG, weight लिख लेना, ठीक है ना, क्योंकि किलोग्राम में तो वेट लिखेंगे। नंबर ऑफ मोल्स 2.05 किसका है? एसिटिक एसिड के। तो एसिटिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है, थोड़ा सा ये लेंथी है, तो एसिटिक एसिड हमारा हो जाएगा C H three C double bond O H. अब इसके लिए देखिए एसिटिक एसिड में दो कार्बन है तो 24 हो गया, दो ऑक्सीजन है तो 32 हो गया, 32, 24, 56 और 4 हाइड्रोजन है तो 60। तो इसका मोलिकुलर वेट कितना हो गया 60। तो मैं वेट निकाल सकता हूं एसिटिक एसिड का, weight in grams, weight in grams जो कि हमारा 2.05 इंटू सिक्सटी आ जाएगा। तो 2.05 इंटू सिक्सटी कितना बना, 2.05 इंटू सिक्सटी, 123 ग्राम। यानी कि जो आपने सोल्यूट डाला ना वो पानी के अंदर, पानी 1.02 ग्राम पर M L, that is 123 ग्राम। अब, अब हमारे पास वॉल्यूम कितनी है, 1 लीटर है, यानी कि 1000 एम एल है, 1000 एम एल है। और डेंसिटी ये बोल रहा है कि एसिटिक एसिड 1.02 ग्राम पर एम एल में है, तो यानी कि एक एम एल में कितना है, 1.02 ग्राम, और एम एल कितनी है टोटल 1000 एम एल है, तो कितना होगा 1.02 into 1000, that will be approximately मतलब 1020 ग्राम। बोलो इतना हो जाएगा। तो अब ये 1020 ग्राम क्या है आपका, 1020 ग्राम आपका सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन किससे मिलके बना, सोलवेंट यानी कि पानी प्लस सोल्यूट जो कि एसिटिक एसिड है। बट हमें क्या चाहिए, हमें सोलवेंट चाहिए, ओनली सोलवेंट का वेट क्या है, तो उसमें से जो सोल्यूट का वेट है ये हटा दोगे आप। 1020 में से मैं क्या करूंगा, वेट ऑफ सोलवेंट, तो वेट ऑफ सोलवेंट मुझे करना है, तो सॉल्यूशन का वेट कितना बना 1020 और सोल्यूट का कितना था 123, तो 1020 में से 123 हटाओगे तो कितना बच जाएगा, एक व-, एट सिक्सटी सेवन, एट नाइन्टी सेवन, तो ये बना 897 ग्राम, ठीक है, दैट इज 897 ग्राम। हमें क्या निकालना है, मोलेलिटी निकालना है, ठीक है जी। तो अब हमें ये पता है कि जो मोलेलिटी होता है, अब सारा डेटा हमने निकाल लिया, मोलेलिटी में हम क्या लिखेंगे, number of moles of the solute, solute के नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं, 2.05 है, तो ये आ गए आपके 2.05 divide by weight of solvent या वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट, केजी के अंदर लिखना है आपको, वो कुछ भी लिख दो, आपको इश्यू नहीं है, ठीक है। जो कितनी आई आपकी सिर्फ सॉल्वेंट की 897, 897 किसमें है, ग्राम में है, तो मल्टीप्लाई किससे कर दोगे आप, 1000 से कर दोगे, तो यहाँ से कितना आ जाएगा निकल के, 2.05 डिवाइड बाय 897 मल्टीप्लाई बाय 1000, ये 2.28 आ गया, 2.28। और मोलैलिटी को हम स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं, तो 2.28 आपका ऑप्शन नंबर सी में देखो एग्जैक्ट आया है हमारा आंसर। अगर आप अप्रोच सही रखते हो तो आपका आंसर बिल्कुल सही आएगा, ठीक है, इज इट ओके। तो ये हमारे पास, अ, क्या आ गया, सी आंसर इसका आ गया 2.28 मोल पर केजी। कर लोगे या नहीं कर लोगे, ये सॉल्यूशन इसका नोट डाउन कर लेना। इस वीडियो को स्टॉप करके मैं अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ता हूँ। नाइन्थ नंबर, नाइन्थ में क्या है, when phenyl magnesium bromide react with tertiary butanol the product formed is. अब एक बात ध्यान से सुनना, कभी भी जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट होगा, this phenyl magnesium bromide is a Grignard reagent, तो हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की जितनी भी रिएक्शंस करते हैं वो हम अपना किस में करते हैं, वो हम ईथर में करते हैं या पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट्स में करते हैं, क्योंकि जब भी कभी हम अल्कोहल्स, मतलब इन्होंने कौन सा अल्कोहल यूज़ किया है, टर्सरी ब्यूटेनॉल किया है, या फिर हम कोई पानी भी यूज़ कर लेंगे, तो क्या होता है, इन सब के पास प्रोटॉन होता है, अल्कोहल के पास, वाटर के पास, अमोनिया के पास, एसिटिक एसिड के पास। तो वो प्रोटॉन, ये जो हाइड्रोकार्बन है ना फिनाइल माइनस, वो इसको एक्सेप्ट कर लेता है, पीएच माइनस यहाँ इस एच को ले लेगा। इससे क्या हो जाएगा कि वो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को खत्म करके पीएच एच बना लेगा, और पीएच एच कुछ नहीं होता, बेंजीन ही तो होता है, that is C six H six, क्योंकि फिनाइल ग्रुप होता है C six H five, phenyl group क्या होता है सी सिक्स एच फाइव, तो इस पर एक और एच आ गया, तो ये क्या बना सी सिक्स एच सिक्स बना, ठीक है। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा for ninth number that will be A, क्योंकि यहाँ से क्या बनेगा, सिर्फ और सिर्फ बेंजीन बनेगा, ठीक है। Tenth number, the number of unpaired electrons in iron plus three is. अब आयरन प्लस थ्री के अंदर आप सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे आयरन प्लस टू का, तो आयरन प्लस टू का हमें पता है कि डी ऑर्बिटल के अंदर सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं, डी सिक्स सिस्टम होता है, दैट इज डी सिक्स। और वहीं पे अगर आयरन प्लस थ्री हो गया, यानी कि ऑक्सीडेशन स्टेट एक बढ़ गई, तो इलेक्ट्रॉन एक क्या हो जाएगा कम, डी फाइव हो जाएगा। तो डी फाइव को हम कैसे लिखेंगे, डी फाइव को हम कुछ इस तरह से लिखेंगे डी ऑर्बिटल्स में। अब इन जनरल आपको देखना है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ कोई पेयरिंग नॉन पेयरिंग की बात नहीं करनी है। तो सबसे पहले तो एक एक इलेक्ट्रॉन सभी में भरा जाएगा पांचों। अब इसमें कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए, जब पांच ही हैं आयरन प्लस थ्री में तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन फाइव हो गए, ठीक है। तो इसके लिए आंसर क्या आ गया आपका, सी आ गया। उसके बाद है इलेवेंथ, इलेवेंथ में क्या है, बहुत सिंपल है ये तो, सिंपल अमीनो एसिड इज, तो सबसे जो सिंपल से सिंपल अमीनो एसिड होता है वो हमारा क्या है, ग्लाइसिन है। आपको अमीनो एसिड्स के स्ट्रक्चर पता होने चाहिए, आपके सिलेबस में है। ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर मैं आपको लिख देता हूँ कि आपके पास जैसे एन एच टू, देन उसके बाद हमारे पास C double bond O H, फिर एक हाइड्रोजन, और यहाँ क्या होता है आर ग्रुप है जिसके बेस पर आपके structures of amino acid change होते रहते हैं। तो ग्लाइसिन के केस में यहाँ एच आ जाएगा, एलेनिन के केस में यहाँ सी एच थ्री आ जाएगा, ठीक है, वेलिन के केस में यहाँ हाइड्रोकार्बन चेन अलग आ जाएगी। तो ग्लाइसिन हमारा सबसे सिंपल से सिंपल अमीनो एसिड है। और क्वेश्चन ये भी पूछ लेता है कि एक कायरल अमीनो एसिड कौन सा है, एक कायरल अमीनो एसिड कौन सा है, तो वो भी कौन है, ग्लाइसिन ही है, ठीक है। Benzoyl peroxide when heated to 80 degree Celsius gives. अब देखो आपके एनसीईआरटी में दो टाइप की क्लीवेज दे रखी है, एक है होमोलिटिक क्लीवेज और एक है हेट्रोलिटिक क्लीवेज। जब भी कभी ये हम पेरोक्साइड्स यूज करते हैं, बेंजोइल पेरोक्साइड या फिर मैं बोल दूं आपका मेटाक्लोरो बेंजोइल पेरोक्साइड या हाइड्रोजन पेरोक्साइड या ट्राइक्लोरोएसिटिक पर एसिड पेरोक्साइड, तो उन सब केस में हीट करने पर होमोलिटिक क्लीवेज होती है, that cleavage will be homolytic. और होमोलाइटिक में क्या होता है, एक बॉन्ड में अगर दो इलेक्ट्रॉन है तो दोनों एक एक ले लेगा और वहां से फ्री रेडिकल बनता है आपका। तो ना तो कार्बोनियम, कार्बोनियम जनरली कार्बोकैटायन को बोलता है, ना कार्बोएनायन बनेगा ना कार्बिन बनेगा, फ्री रेडिकल आपका बनेगा, ठीक है। थर्टींथ नंबर क्या है, acid catalysed reaction of propane epoxide with methyl alcohol is. अब प्रोपेन इपोक्साइड है C S three C H C H two, epoxide है तो ऊपर लग जाएगा ऑक्सीजन, ये बन गया हमारा प्रोपेन तीन कार्बन, इपोक्साइड से ऑक्सीजन लग गया। उसके बाद क्या है कि बोल रहा है मिथाइल अल्कोहल है M E O H in presence of H plus, क्योंकि स्टार्टिंग में वर्ड लिखा है एसिड कैटलाइज, तो एच प्लस की प्रेजेंस होगी। अब एच प्लस की प्रेजेंस में सबसे पहले क्या होगा, जो ऑक्सीजन का लोन पेयर है वो प्रोटॉन को ले लेगा। अब ऑक्सीजन का लोन पेयर जब प्रोटॉन को लेगा तो C S three C H C H two और यहाँ से ऑक्सीजन पॉजिटिव एच ये बना लेगा हमारा, ठीक है। अब ये देखना है कि कार्बोकैटायन कहाँ स्टेबल हो रहा है। जब ये थ्री मेंबर रिंग ब्रेक होगी तो एक कार्बोकैटायन यहाँ बनेगा, एक यहाँ बनेगा, तो एम ई ओ एच है ना जो, वो यहाँ अटैक करेगा क्योंकि ये सेकेंडरी कार्बोकैटायन है यहाँ पे। मान लो यहाँ जब ऑक्सीजन का बॉन्ड टूटेगा तो पार्शियल प्लस बनेगा, यहाँ भी पार्शियल प्लस बनेगा। तो कौन सा प्लस ज्यादा स्टेबल है, जो सेकेंडरी पे होगा, मतलब प्राइमरी के कंपैरिजन में सेकेंडरी का, सेकेंडरी के कंपैरिजन में थ्री डिग्री का। तो आपके पास यहाँ से ब्रेक, ये मतलब दो पॉसिबिलिटीज ऑफ अटैक होती है यहाँ। In that possibility The favourable attack will be like, एक तो ये यहाँ अटैक करके इसको ओपन करे तो ये पॉसिबल नहीं है, ये व्हाइट वाला जो मैंने एरो लिखा है यहाँ से ये पॉसिबल होगा। इससे क्या बनेगा, इससे C H three then C H, नीचे कौन आ गया आपका ओ एम ई आ गया, क्योंकि उसका एच प्लस तो एज ए कैटलिस्ट की तरह ही है। फिर यहाँ सी एच टू और सी एच टू पर ये ब्रेक हो जाएगा ना, ये वाइट अटैक करेगा तो ये यहाँ से ब्रेक हो जाएगा, ये बॉन्ड येलो वाला टूट जाएगा, तो C H two O H बन जाएगा। तो यहाँ बना C H two O H. तो ये हमारे पास फाइनल प्रोडक्ट बना। जो एच, एक्स्ट्रा एच प्लस वगैरह है वो सब हम माइनस एच प्लस करके रिमूव कर देते हैं। तो C H three C H O M E C H two O H, ऐसा कहीं कौन से ऑप्शन में एक बार देख लो, C H three C H O M E C H two O H option number C में है, ठीक है या नहीं है? तो थर्टींथ के लिए सी ऑप्शन सही हो जाएगा। फोर्टीन्थ, फोर्टीन्थ में क्या है, half life period of a first order chemical reaction is 6.93 minutes, the time required for the completion of 99% of the chemical reaction will be. अब देखो इन्होंने 99 मिनट पूछा है, एक होता है फॉर्मूला 99.9 मिनट्स, वो होता तो डायरेक्टली कर देते, उसमें तो टेन टी हाफ के बराबर होता है, मतलब मैं उसको भी लिखवा देता हूँ आपसे। अगर जैसे ये पूछ ले टी ऑफ 99.9% तो that is equal to ten T half, वो तो हमारा 10 टी हाफ के इक्वल होता है, बट 10 टी हाफ से फिर यहाँ पे 69.3 तो कहीं ऑप्शन में दे नहीं रखा, तो यानी कि ये न्यूमेरिकल है, कैलकुलेशन से सोल्व करना पड़ेगा। तो हमसे क्या पूछा है इन्होंने, टाइम, ठीक है, और 2.303 बाई हमारे पास हाफ लाइफ दिया है। अच्छा, हाफ लाइफ से रेट कांस्टेंट निकाल लेंगे, तो हाफ लाइफ है तो हाफ लाइफ और रेट कांस्टेंट के बीच में रिलेशन क्या होता है, T half is equal to 0.693 by K, ये फॉर्मूला होता है रेट कांस्टेंट, जो कि के हमारा रेट कांस्टेंट है और टी हाफ के बीच में। तो यहाँ से जो हमारा के निकलेगा रेट कांस्टेंट, वो आ जाएगा 0.693 बाई 6.93। तो ये कितना बन जाएगा, नीचे हज़ार हो गया, ऊपर सौ हो गया, 693 से 693 कैंसिल हो गया, तो सौ बाई हज़ार यानी कि एक बटे दस। बोलो रेट कांस्टेंट यही आ गया आपका वन बाई टेन, ठीक है, वन बाई टेन आ जाएगा बिल्कुल। तो अब हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या बनता है, 2.303 by K log of A naught, यानी कि initial concentration of A divide by total concentration of, मतलब remaining concentration of A after time T. तो 2.303, 2.303 डिवाइड बाय के की वैल्यू कितनी है, one by ten, one divide by ten, तो यानी कि टेन ऊपर आ गया। देन आपके पास लॉग है, इनिशियल कंसंट्रेशन हमारी 100% है और कंप्लीट हो गई है 99, तो रिमेनिंग कितनी है, 1 है। तो यहाँ से हमारा जो टाइम निकलेगा वो कितना निकलेगा, लॉग 100 कितना हो जाएगा, लॉग 10 पावर 2, तो 2 लॉग 10 यानी लॉग 10 1, तो हमारे पास इट बिकम्स Two point three zero three, two point three zero three into ten into two ये बन जाएगा। तो टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री में अगर हम आ, क्या करेंगे, लाइक टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर पॉइंट सिक्स जीरो सिक्स बन जाएगा। Four point six zero six into ten और फोर पॉइंट जीरो सिक्स में करेंगे तो फोर्टी सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स। तो ऑप्शन क्या आ गया आपका इसका, सी ऑप्शन आ गया फोर्टी सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स, ठीक है या नहीं है? तो जरूरी नहीं है कि कैलकुलेटर की रिक्वायरमेंट ही हो, आप बिना कैलकुलेटर के भी न्यूमेरिकल्स को सोल्व कर सकते हो। थोड़ा टाइम तो लगेगा बट करना पड़ेगा एग्जाम में। फोर्टी सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स, तो टी हाफ कितना आया, point six nine three by K, K आपका आपने निकाल लिया। ये रिलेशन होती है हमारी टी हाफ और हाफ लाइफ टाइम के बीच में, हाफ लाइफ टाइम और रेट कांस्टेंट के बीच में, और ये रिलेशन हमारी होती है इनिशियल कंसंट्रेशन और रिमेनिंग कंसंट्रेशन के बीच में। ये दो फॉर्मूले केमिकल काइनेटिक्स में आप पढ़ते हो, ठीक है। फोर्टीन्थ के लिए क्या आ गया, सी आ गया। Fifteenth, which of the following is a thermoplastic. तो थर्मोप्लास्टिक में पॉलीथीन आ जाएगा। हम जनरली बोलते हैं ना प्लास्टिक का यूज नहीं करना, कम यूज करना है, तो पॉलीथीन या टेफ्लॉन या ये सब एग्जाम्पल्स हमारे क्या किस में आते हैं, थर्मोप्लास्टिक में आते हैं। Sixteenth, the nitrogen atom in pyridine is, pyridine का स्ट्रक्चर क्या होता है, this is the structure of pyridine. ये आ गया लोन पेयर। अब इसमें जो नाइट्रोजन है आप देख लो खुद ही, इसके पास क्या है, मतलब एक दो, मतलब पाई बॉन्ड है। जब भी कभी पाई बॉन्ड होता है तो उस, उसको हम हाइब्रिडाइजेशन के अंदर कंसिडर नहीं करते। तो इस केस में हमारे पास जो नाइट्रोजन होगा वो यहाँ दो बॉन्ड बना रखे हैं और एक आपके पास पाई है, यानी कि तीन बॉन्ड तो है नहीं, एक लोन पेयर आ जाएगा आपका। तो ये हमारे पास एस पी टू हाइब्रिडाइज होता है, जहाँ पर भी एक डबल बॉन्ड आता है तो S P two hybridise nitrogen बन जाता है, दो डबल बॉन्ड आते हैं तो एस पी बन जाता है। और अगर जैसे कि बेसिकली एन एच थ्री सिंपली मतलब एन एच थ्री है और लोन पेयर है तो फिर ये नाइट्रोजन एस पी थ्री होगा, that is S P three, double bond आ गया तो एस पी टू। तो अब ये हमारा वैसे भी रेजोनेंस रिंग के अंदर पाई बॉन्ड एस पी टू ही हाइब्रिडाइज होते हैं। सेवनटीन्थ, सेवनटीन्थ क्या है, which of the following pairs of solutions are expected to be isotonic. तो कौन से पेयर ऑफ सॉल्यूशंस आइसोटोनिक हैं? आइसोटोनिक सॉल्यूशंस वो होते हैं, आइसोटोनिक सॉल्यूशंस वो होते हैं जहां पर सेम ऑस्मोटिक प्रेशर होता है, ठीक है नहीं है, जहां सेम ऑस्मोटिक प्रेशर होगा। अब सेम ऑस्मोटिक प्रेशर का जो फॉर्मूला होता है ना, मतलब ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला होता है pi is equal to C R T into में आई, वेंट हॉफ फैक्टर, ये आपको नेग्लेक्ट नहीं करना है क्योंकि ऊपर आयंस दे रखे हैं।
तो बेसिकली एक बात ध्यान दीजिए कि कंसंट्रेशन तो सेम ही है और आर और टी की वैल्यू तो सेम ही होंगी, तो जो चेंज आ रहा है वो कहाँ आ रहा है, आई में चेंज आ रहा है। तो यूरिया के लिए आई की वैल्यू कितनी होती है, वन, आई की वैल्यू वन। NaCl में दो आयंस हैं, Na प्लस और Cl माइनस, तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी। देखो आई की वैल्यू चेंज हो गई तो मल्टीप्लीकेशन का फैक्टर चेंज हो गया, तो यानी कि जो पाई आएगा, पाई मीन्स कि आपका ऑस्मोटिक प्रेशर आएगा वो तो सेम नहीं आएगा, दैट विल बी डिफरेंट, तो ऑप्शन ए नहीं हो सकता आपका। जहां नंबर ऑफ आयंस सेम होंगे और कंसंट्रेशन सेम होगी, वहीं आपका सॉल्यूशन सेम ऑस्मोटिक प्रेशर देगा, जिसको हम आइसोटोनिक सॉल्यूशन बोल सकते हैं। तो इसमें देखो कैल्शियम नाइट्रेट में कितने आयंस हैं, दो तो नाइट्रेट है कैल्शियम में, तो टोटल तीन आयंस हो गए। और N A two S O four में क्या है, दो सोडियम है एक सल्फेट है, तो यहाँ भी तीन आयंस हो गए। और कंसेंट्रेशन पॉइंट वन और पॉइंट वन, तो इसका आंसर क्या आ गया आपका, बी आ गया, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास नंबर ऑफ आयंस भी सेम है और कंसेंट्रेशन भी सेम है, तो उसका जो ऑस्मोटिक प्रेशर आएगा वो भी सेम ही आएगा। सेवनटीन्थ के लिए बी। एटीन्थ क्या है, a mixture of benzaldehyde and formaldehyde on heating with aqueous NaOH। तो बेंजल्डिहाइड क्या होता है आपका, P H C double bond O H होता है, प्लस फॉर्मेल्डिहाइड हमारे पास क्या होगा, H C double bond O H होता है, और साथ में क्या है हमारे पास एक्वस एन ए ओ एच है, यानी कि ओ एच माइनस आयन है। अब ओ एच माइनस सबसे पहले अटैक कहाँ पर करेगा, इस रिएक्शन को बोलते हैं कैनिजारो रिएक्शन। कैनिजारो में भी इसको हम बोलते हैं क्रॉस कैनिजारो, क्योंकि क्रॉस कैनिजारो क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ जो दो एल्डिहाइड है ना वो अलग अलग हो गई। अगर एल्डिहाइड सेम होते तो फिर उसको सिंपल कैनिजारो बोलते, अभी ये क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन है। तो इस केस के अंदर जो ओ एच माइनस है हमारा, वो सबसे पहले इस सेंटर पर अटैक करेगा, क्योंकि ये वाला सेंटर ज़्यादा इलेक्ट्रोफिलिक है, there is less electron density and more electrophilicity, it will attack there. ये यहाँ अटैक करेगा, तो यहाँ अटैक करके क्या कर लेगा, यहाँ अटैक करके ऑक्सीजन माइनस को ऊपर शिफ्ट करेगा, तो यहाँ से क्या बन जाएगा, हाइड्रोजन, कार्बन, ऑक्सीजन माइनस और हाइड्रोजन, साथ में ये OH आ गया, ठीक है। अब क्या होता है, ऑक्सीजन माइनस की टेंडेंसी होती है कि वो कम बैक करता है, तो OH minus O minus come back करेगा, तो एक जो हाइड्राइड आयन है ये H, H को शिफ्ट करवा देगा और यहाँ अटैक करवाएगा H का, ठीक है, क्योंकि H को निकालेगा। H जो निकलता है उस प्रोसेस को हम बोलते हैं hydride transfer, that process is called as hydride transfer. तो अब हाइड्राइड ट्रांसफर होगा, दो, so in that case H वहां गया तो वहां क्या बना, P H C O minus ऊपर चला गया, H और नीचे एक H आ गया, ठीक है, प्लस में ये H कहाँ से आया, यहाँ से आया जो हमने अटैक करवाया। और यहाँ क्या था, अटैक करने के बाद O माइनस बन जाएगा ना, तो ये बनेगा H C double bond O O H, बोलो ऐसा बना। अब क्या होता है कि प्रोटॉन एक्सचेंज कर लेता है, क्योंकि जो भी एसिड्स होते हैं वो सोल्ट की फॉर्म में रहना पसंद करते हैं, तो O माइनस क्या करेगा, यहाँ से ये H ले लेगा, तो इससे जो स्ट्रक्चर्स बनेंगे, इससे एक तो ये बना P H C H two O H, ठीक है, P H C H two O H और साथ में H C double bond O minus N A plus. तो इसको हम बोलेंगे कि यहाँ पर एक तो हमारा बेंजाइल अल्कोहल बना है, P H C H two O H is benzyl alcohol, और H C double bond O minus is sodium formate. तो इसमें क्या हो जाएगा, इसका आंसर होगा first benzyl alcohol and sodium formate, ठीक है नहीं है। इस रिएक्शन को बोलते हैं कैनिजारो रिएक्शन या cross Cannizzaro reaction. Nineteenth, benzyne is generated from, तो बेंजाइन कहाँ से जनरेट होगा आप देख लो, बेंजाइन एक इंटरमीडिएट होता है। तो जब भी कभी हमें हमारे हेलोजन्स होते हैं, तो यानी कि जैसे मैंने क्या किया कि यहाँ पर क्लोरीन लगा दिया, क्लोरोबेंजीन जो उन्होंने पहले ऑप्शन में दे रखा है, साथ में हमने लिक्विड अमोनिया ले लिया, लिक्विड अमोनिया, ठीक है। लिक्विड अमोनिया क्या करता है, मतलब उसके पास N A N H two भी होता है, ठीक है, N A N H two liquid ammonia पूरा ये इस तरह से होता है, सोडामाइड भी डाल रखा है उन्होंने, हाँ, तो सोडामाइड N A N H two आ गया। अब N A N H two क्या करेगा कि जो इसके ऑर्थो पर प्रोटॉन्स होते हैं, एच तो है ही, एन एन एच टू इसको ले लेगा, एन एच टू माइनस एक बेस है, इस प्रोटॉन को ले लेगा, और प्रोटॉन को लेने के बाद हमारा यहाँ नेगेटिव चार्ज बन जाएगा और यहाँ क्या है, क्लोरीन है। अब क्या होगा कि आपके पास जो ये नेगेटिव चार्ज है वो यहाँ आएगा और Cl को निकाल देगा। तो इस केस में हमारे पास क्या बना, हमारे पास ये कुछ इस तरह से बना कि ये ट्रिपल बॉन्ड टाइप का कंपाउंड बन गया। आपको देखो अभी ये ट्रिपल बॉन्ड दिख रहा होगा, वैसे ये एक्चुअली ट्रिपल बॉन्ड नहीं होता, इसकी प्रॉपर्टी भी ट्रिपल बॉन्ड जैसी नहीं होती, बट हाँ बेंजीन पर एक डबल एक मतलब दो डबल बॉन्ड और एक ये ट्रिपल बॉन्ड आ जाए तो इसको बोलते हैं बेंजाइन। हो सकता है आप में से काफी सारे लर्नर्स ने इसको पहली बार देखा होगा बेंजाइन को, तो ये क्योंकि बीएससी का कंसेप्ट है, बीएससी में भी नहीं, कहीं कहीं जाके एमएससी में पढ़ाया जाता है। तो बेंजाइन, तो बेंजाइन इज जनरेटेड, ये एक इंटरमीडिएट होता है, जैसे आपके पास कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट है, कार्बोनाइन है, फ्री रेडिकल है, नाइट्रीन है, कार्बीन है, उसी तरह से बेंजाइन होता है। तो ये बेंजाइन हमारा बन रहा है कैसे, प्रोसेस नंबर फर्स्ट से। तो इसका ऑप्शन क्या हो गया हमारा, ए हो गया, chlorobenzene in presence of sodamide in liquid ammonia. उसके बाद है twentieth number, which of the following reagent can convert benzene diazonium chloride into benzene. अब ये रिएजेंट बेस्ड क्वेश्चन है कि जो हमारा बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड होता है, that means N two plus C L minus हम लिखते हैं ना बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड, तो उसको सिंपली बेंजीन के अंदर कैसे बदलता है? ये रिएक्शन एनसीईआरटी में दे रखी है कि फिनोल में कैसे बदलेगा, बेंजीन में कैसे बदलेगा, क्लोरोबेंजीन में कैसे बदलेगा, फ्लोरोबेंजीन में कैसे बदलेगा। तो इसके लिए होता है एच थ्री पी ओ टू, यानी कि हाइपोफॉस्फोरस एसिड। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, हाइपोफॉस्फोरस एसिड से बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड, जो कि ये स्ट्रक्चर है हमारा, ये बेंजीन में बदल जाएगा। उसके बाद है twenty one number. Twenty one number क्या है? An ideal gas is compressed reversibly and adiabatically. अब देखो इसमें कंप्रेशन है और वो एडियाबैटिक कंप्रेशन है। जब कभी भी एडियाबैटिक कंप्रेशन होता है तो आपके जो सिस्टम है उसका टेम्परेचर इंक्रीज होता है, तो इसका आंसर आ जाएगा टेम्परेचर विल इंक्रीज। और जब कभी भी एडियाबैटिक एक्सपेंशन होगा, एक्सपेंशन में टेम्परेचर डिक्रीज होता है आपका, एक्सपेंशन में टेम्परेचर डिक्रीज होगा। तो इसमें तो टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, तो temperature will increase is the correct answer, ठीक है। उसके बाद है twenty second, the correct order of type of H atoms toward free radical substitution is. अब मतलब किसके अंदर एच एटम इजिली रिप्लेस हो जाएगा? तो इसके अंदर देखिए एलाइलिक पोजीशन क्या होती है, जैसे मैं लिखता हूं C H three C H double bond C H two, ये हो गया। इसमें जो ये तीन हाइड्रोजन है ना, ये एलाइलिक हाइड्रोजन है। ये जो तीन हाइड्रोजन है डबल बॉन्ड के बाद वाला कार्बन और उस पे जो हाइड्रोजन है वो एलाइलिक हाइड्रोजन है। अब जब यहां से कोई सब्स्टिट्यूशन होगा तो यहां सी एच टू रेडिकल बनेगा, C H double bond C H two, और ये रेडिकल रेजोनेंस के थ्रू स्टेबलाइज होगा। तो ये हमारे पास क्या हो गया, सबसे ज्यादा स्टेबल हो गया, तो सब्स्टिट्यूशन भी सबसे फास्ट होगा। तो एलाइलिक जहां सबसे ज्यादा लिख रखा है वो आपका आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर सी में है और ऑप्शन नंबर ए में है। अब प्राइमरी में क्या होता है, प्राइमरी में कुछ इस तरह से हो जाएगा C H three C H two, तो सी एच थ्री मतलब यहाँ सी एच टू रेडिकल बन जाएगा। और विनाइलिक क्या होता है, C H two double bond C H radical. अब डबल बॉन्ड के ऊपर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट रेडिकल या केटाइन अनस्टेबल होता है, तो एलाइलिक तो सबसे अनस्टेबल हो गया, सबसे अनस्टेबल हो गया। और सबसे ज्यादा स्टेबल रेजोनेंस से कौन हो गया, विनाइलिक, सॉरी ये नीचे वाला विनाइलिक है, ये आपका vinylic, this is vinylic and this is allylic. तो एलाइलिक सबसे ज्यादा स्टेबल हो गया, विनाइलिक सबसे ज्यादा अनस्टेबल हो गया, बीच में कौन बचा, प्राइमरी हाइड्रोजन। तो हमारा आंसर ए हट जाएगा और सिर्फ सी बच जाएगा। तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या है, सी है, ठीक है। Twenty three, the hydrolysis of two bromo three methyl butane yields. तो two bromo three methyl butane में क्या होगा, पहले तो स्ट्रक्चर बना लो। ब्यूटेन हो गया तो चार कार्बन लिख दिए, टू पर ब्रोमो है और थ्री, थ्री पर क्या है, मिथाइल है। और हाइड्रोलिसिस करवाना है यानी कि H plus H two O के साथ रिएक्शन करवाना है। तो सबसे पहले तो क्या होता है, ब्रोमीन हटके कैटायन बनेगा, ब्रोमीन हटके क्या बन जाएगा, कैटायन।
तो यहाँ बन जाएगा कैटायन, क्योंकि ये एस एन वन रिएक्शन हो गया, आपने पढ़ी हुई है ना दो रिएक्शन, एस एन वन और एस एन टू, तो ये पाथवे कौन सा फॉलो करेगा, एस एन वन को फॉलो करेगा, एसिडिक कंडीशन है, साथ में यहाँ मिथाइल है। अब हम क्या करेंगे, हम्म, हम्म, हम्म। अब हमारे पास सेकेंडरी कार्बोकैटायन है ना, तो वो ट्राई करेगा रीअरेंज होके थ्री डिग्री बनाने की, तो पॉसिबिलिटी है कुछ। तो यहाँ पे देखो ये हाइड्रोजन है ना, तो हाइड्राइड ट्रांसफर हो जाएगा। अब इसको हम बोलते हैं one two hydride shift, one two hydride shift. Hydride shift में एच यहाँ जाएगा, कैटायन यहाँ जाएगा, एक दूसरे की पोजीशन चेंज कर देंगे। एच आ गया यहाँ पर और कैटायन आ गया यहाँ पर। तो इस केस में क्या हुआ, इस केस में हमारा यहाँ तो एच है ही, यहाँ नीचे सी एच थ्री था और यहाँ आ गया कैटायन, ठीक है। अब फिर एच टू ओ सोलवेंट से ओ एच आ जाएगा, अब एच टू ओ से ओ एच आएगा तो आपका सी एच थ्री और ओ एच यहीं बनेगा, तो इसको बोलेंगे टू मिथाइल टू ब्यूटेनॉल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी और डी दोनों में इन्होंने मतलब सेम ही दे रखा है ऑप्शन में। ये मैंने टाइप करवाया था अलग से, आपके जो मेन पेपर था मैंने उसमें भी चेक किया था, उसके अंदर भी यही था, तो दोनों सेम ही है, या फिर कहीं ब्यूटेनल लिखना होगा उनको, वो गलती कर दी होगी, वो ठीक है, बट आपका आंसर क्या आ रहा है, two methyl two butanol. Twenty fourth number क्या है, how many types of electronic transitions are taking place in visible and UV region. अब इसका मुझे क्लियर आंसर कहीं नहीं मिला है, कहीं नहीं मिला का मतलब है कि मुझे ये समझ नहीं आया कि उन्होंने किस तरह से बोला है। वैसे तो देखो अगर हम इन टर्म्स ऑफ बोलें pi pi star sigma sigma star, ठीक है जी, pi sigma star, N two pi star, N two sigma star, तो वैसे हमारे पास जो ट्रांजिशंस होती हैं वो उस तरह से भी हो सकती हैं। एक तो ट्रांजिशंस, फिर दूसरा मतलब इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस में वो न्यूट्रॉन प्रोटॉन के टर्म्स में भी ट्रांजिशन बोलता है। तो ये क्वेश्चन क्लियर नहीं है कि उन्होंने किस किस टर्म्स में पूछा है ट्रांजिशन, तो इसके लिए मुझे कोई एग्जैक्ट मतलब इसमें आंसर मिला नहीं है, क्योंकि मुझे ये क्वेश्चन ही समझ में नहीं आया कि इसमें उन्होंने पूछा क्या हुआ है, मतलब कोई किस टर्म्स में वो ये ट्रांजिशंस पूछना चाह रहा है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ट्रांजिशन बहुत टाइप की होती हैं, उन्होंने बहुत ब्रॉड क्वेश्चन डाल दिया है, तो आ, इसके लिए थोड़ा सा ये मतलब ये क्वेश्चन ही क्लियर नहीं है कि इसमें पूछ क्या रहा है, ठीक है। तो ये आप अपने लेवल पे चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद twenty fifth number, the correct sequence of basic strength of aliphatic amines in aqueous solution is. तो जब भी कभी एक्वस सॉल्यूशन में एलिफेटिक अमीन्स की स्ट्रेंथ की बात करता है तो वो स्ट्रेंथ देखो हमारी डिपेंड करती है कि इथाइल है या मिथाइल है, दोनों एनसीईआरटी के अंदर दे रखा है, बट अकॉर्डिंग टू द अगर मिथाइल माने तो वो हमारे पास मतलब आर को जनरल मिथाइल मान लेंगे तो उसमें फिर सेकेंडरी के लिए सबसे ज़्यादा होता है, सेकेंडरी के लिए सबसे ज़्यादा होता है, फिर प्राइमरी के लिए, फिर थ्री डिग्री के लिए। तो इसमें दो अफेक्ट लगते हैं, सॉल्वेंट इफेक्ट लगता है और नाइट्रोजन का स्टेरिक हिंड्रेंस का इफेक्ट लगता है। तो टू वन थ्री आ जाएगा आंसर इसके लिए क्या होगा, बी होगा। ठीक है जी। तो ये आपके मतलब चंडीगढ़ TGT के प्रीवियस ईयर के 25 क्वेश्चंस थे जो 2022 में या फिर 21 में पेपर हुआ था। अभी 23 में भी सिलेबस लगभग लगभग सिमिलर ही दिया है, मैंने एक क्लास में आपके साथ सिलेबस डिस्कस किया भी था। और अगर आपके कुछ और क्वेरीज हैं, हाँ, those who are preparing for the PGT examinations, यानी कि जो किसी PGT एग्जाम के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं ना, तो ये क्वेश्चंस उनके लिए भी हेल्पफुल है, क्योंकि PGT केमिस्ट्री में इसी लेवल के क्वेश्चंस आते हैं। लगभग सारे क्वेश्चंस PGT लेवल के दिए हुए हैं TGT में, तो आपको तैयारी PGT लेवल की करनी पड़ेगी, तब चंडीगढ़ TGT का एग्जाम निकलेगा। और इसमें कोई भी मतलब बेसिक क्वेश्चंस इन्होंने डाले ही नहीं है नाइन्थ टेंथ के, इसमें सारे बीएससी के हैं कुछ क्वेश्चंस, या कुछ आपके पास आपके ये जो हमारा इलेवंथ ट्वेल्थ का है उससे, ठीक है। तो इस सेशन को आप कवर कर लीजिए, सारे सॉल्यूशंस को कर लीजिएगा। नेक्स्ट जो पेपर आएगा, मतलब एक मैं लास्ट क्लास में ये भी बोल रहा था कि मैं मेडिकल का पेपर भी ढूंढ लूँगा, तो ये नॉन मेडिकल का पेपर तो मुझे मिल गया था, बट मेडिकल का पेपर मुझे नहीं मिला था कि मेडिकल का पेपर कहाँ है, कैसा है। तो हो सकता है केमिस्ट्री शायद दोनों में सेम ही हो, बट मेडिकल का मुझे कोई प्रीवियस ईयर पेपर मिला नहीं। तो हमारे पास प्रीवियस ईयर चंडीगढ़ TGT का एक ही पेपर था, वो मैंने आपको डिस्कस करवा दिया है। इसके बाद बाकी जो दूसरे एग्जाम्स हैं उनके कुछ कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते रहेंगे, बट मेनली आप कंसेप्ट्स पर अपना स्ट्रेंथ रखो, आपके कंसेप्ट्स अच्छे से स्ट्रॉन्ग होंगे तो आप इजीली क्वेश्चंस को निकाल दोगे। बाकी कोई भी क्वेश्चन अगर किसी को समझ नहीं आया, किसी भी तरह का कोई डाउट है, तो वो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। I will surely reply all those doubts. Thank you for joining in this session. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन के अंदर। Take care, bye bye, have a nice day, thank you.